तो आज आपका प्रथम और द्वितीय दोनों पाली में साइंस अर्थात कि विज्ञान विषय की परीक्षा होने जा रहा है। तो चाहे आपका एग्जाम प्रथम पाली में हो या आपका एग्जाम द्वितीय पाली में हो, तो दोनों पाली के लिए देखिए हम लोग काफ़ी का लाइव क्लास में पूरा महत्वपूर्ण प्रश्न, पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का आपको सब्जेक्टिव का मैं गेस प्रश्न करा दिया हूँ, मतलब कि पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का मैं रिवीजन आपका करा दिया हूँ। फिर उसके साथ साथ आपका ऑब्जेक्टिव प्रश्न तीन सेट मैं आपको कल के क्लास में करा दिया था। तो चलिए अभी के क्लास में तीन सेट कर लीजिएगा और आपका एग्जाम चाहे मैं बार बार बता रहा हूँ कि हम लोग पूरा रिवीजन कर रहे हैं फिजिक्स केमिस्ट्री बायो बायो का वायरल प्रश्न लेकर, जो प्रश्न आज के परीक्षा में आने जा रहा है, ठीक है, सीधे सीधे प्रथम और द्वितीय पाली में। तो आपको जो है इस दो आपका किसी भी पाली में एग्जाम है तो आपको पूरे प्रश्न जो अभी मैं तीन सेट कराने जा रहा हूँ, फिर अस्सी अस्सी प्रश्न जैसा एग्जाम में आएगा, तो इसको देखकर आपको रट कर जाना है एग्जाम से पहले। बस दो क्लास, अभी का क्लास दो से तीन बार देखकर याद कर लीजिए, और जब ये क्लास खत्म होगा तो कल नाइट वाला लाइव क्लास का लिंक आएगा, उसमें पूरा सब्जेक्टिव फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का और ऑब्जेक्टिव का तीन सेट है हूबहू एग्जाम वाला वायरल, तो उसको देख लीजिएगा। और इस दो क्लास को अगर बार बार आप देख कर जाते हैं तो आज के एग्जाम में चाहे आपका एग्जाम प्रथम पाली में हो या द्वितीय पाली में, एक भी प्रश्न ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव नहीं होगा जो हम लोग के क्लास से नहीं होगा, अर्थात कि सारा प्रश्न सीधे सीधे हम लोग के क्लास से आने जा रहे हैं। अब आप पे डिपेंड करता है कि आप कितना बार देखकर उसको रट के जाते हैं। चलिए शुरू करते हैं, सीधे सीधे प्रश्न का उत्तर दीजिएगा, नहीं मालूम हुआ तो रटते जाइएगा क्योंकि कुछ समय बाद आपका एग्जाम शुरू होगा तो हूबहू यही सब प्रश्न आएगा। चालीस प्रथम पाली में सीधे सीधे पूछे जाएंगे और चालीस द्वितीय पाली में, तो दोनों पाली के छात्र छात्राओं के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूरा तीन सेट। पहला सेट का पहला प्रश्न है, जल्दी से उत्तर देंगे। कह रहा है आपसे कि निम्न में से किसे रासायनिक दूत कहा जाता है, तो ये प्रश्न आएगा तो आपको हार्मोन सही उत्तर कर देना है। हार्मोन को हम लोग क्या कहते हैं, रासायनिक दूत। चलिए दूसरा नंबर प्रश्न है, पौधों के उत्सर्जी पदार्थ निम्न में से कौन है? तो पौधों के उत्सर्जी पदार्थ आप जानते हैं रेजिन है, गोंद है, टैनिन है, सभी है, तो ऑप्शन डी आपको याद रखना है। रटते चलिएगा। तीसरा नंबर प्रश्न देखिए, कह रहे मानव हृदय में कोष्ठकों की संख्या चार होता है। मानव हृदय में कोष्ठक की संख्या चार होता है। आगे बढ़ेंगे, निम्न में से कौन हेट्रोक्राइन ग्रंथि है? तो हेट्रोक्राइन ग्रंथि कौन है? वृषण। वृषण को, टेस्टिस को आप जानते हैं हेट्रोक्राइन ग्रंथि कहते हैं, तो ऑप्शन सी रट जाइएगा पूरा। मैं बता दिया कि अभी का क्लास में तीन सेट ये आपको रट जाना है, चाहे आज आपका विज्ञान का एग्जाम प्रथम पाली में हो या द्वितीय पाली में, और कल भी तीन सेट ऑब्जेक्टिव और बाकी पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का रिवीजन किए थे। जब क्लास खत्म होगा तो यहाँ पे लिंक आएगा या सब्सक्राइब करके भी जाकर आप देख सकते हैं, तो ध्यान से देखते चलिए। पौधों में गैसों का आदान प्रदान होता है, तो ये सब्जेक्टिव प्रश्न में कल मैं आपको पढ़ाया था कि रंध्र से होता है, तो ऑप्शन बी आपको रट के जाना है। छठा नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन पुरुष हार्मोन है? तो टेस्टोस्टेरोन एक महत्वपूर्ण नर हार्मोन है, आप जानते हैं, ऑप्शन सी आपको याद कर लेना है। किण्वन प्रक्रिया पाई जाती है, तो किण्वन ईस्ट में होता है, तो ऑप्शन बी याद कर लीजिएगा। चलिए जल्दी जल्दी मैं प्रश्न उत्तर पे सीधे फोकस है ताकि कम समय में पूरा प्रश्न मैं करा दे रहा हूँ। तीन सेट अभी इसको दो से तीन बार और कल शाम वाला क्लास भी देखकर आपको रट के जाना है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा, कह रहा है आपसे प्रकाश संश्लेषण होता है। चलिए बउआ टाइप प्रश्न है, देखते हैं कितने विद्यार्थी उत्तर दे पाते हैं, जल्दी से उत्तर दीजिएगा और नहीं मालूम है तो रटते चलिएगा कि प्रकाश संश्लेषण में आप जानते हैं कि सूर्य की प्रकाश आवश्यक होता है, तो ये क्रिया दिन में ही संभव है। नौ नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है आपसे यहाँ पे कि एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं, तो बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं वयस्क मनुष्य के बत्तीस दांत होते हैं, तो ऑप्शन बी। दस नंबर प्रश्न है, मस्तिष्क उत्तरदायी है, मस्तिष्क किसके लिए उत्तरदायी है, तो हृदय स्पंदन के लिए, शारीरिक संतुलन के लिए, सोचने के लिए, अर्थात कि सभी के लिए उत्तरदायी है, तो ऑप्शन डी। कह रहा है ट्रैकिया किस जीव का श्वसन अंग है, तो ट्रैकिया जो है कॉकरोच का श्वसन अंग है। कल मैं पूरा आपका ये श्वसन अंग कौन सा जीव का क्या होता है सब्जेक्टिव प्रश्न में करा दिया हूं, तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि जब ये क्लास खत्म होगा तो जो क्लास का लिंक आएगा यहाँ पे यहाँ पे जरूर देखकर उसको जाइएगा। कह रहे शरीर में भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो कहेंगे सर उपचयन अभिक्रिया है भोजन का पचना। काफी शानदार, रटते चलेंगे। मैं देख रहा हूं काफी विद्यार्थी बिल्कुल सही और सटीक उत्तर कमेंट करें। एक एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, नहीं मालूम है तो याद कर लीजिए। पूर्ण विकसित अंडाशय क्या कहलाता है सर, तो पूर्ण विकसित अंडाशय ही तो फल बनता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। एक स्त्री में कौन सा लिंग गुणसूत्र मिलता है, तो एक स्त्री में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र पाया जाता है और पुरुष में पूछता तो एक्स वाई होता। टोटल गुणसूत्र छियालीस तेईस जोड़ा, ये पूरा प्रश्न हम लोग पढ़ चुके हैं, ऑप्शन बी फिलहाल इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। मृतोपजीवी का उदाहरण कौन है सर, तो गोबर छत्ता मशरूम जो होता है वो मृतोपजीवी का उदाहरण है, रटते चलेंगे। गार्ड कोशिका की कौन सी भीति मोटी होती है, तो गार्ड कोशिका की जो इनर भीति होता है, मतलब भीतरी वाला जो भाग होता है वो मोटा होता है। पूरा रट जाइएगा सोलह का ऑप्शन, इसलिए मैं सीधे प्रश्न और उसका उत्तर बता रहा हूं। वायुमंडल में नाइट्रोजन की मात्रा है सर अठहत्तर परसेंट है। बउआ टाइप प्रश्न जब भी पूछेगा नाइट्रोजन की मात्रा तो आपको अठहत्तर परसेंट उत्तर करना है। फिलहाल ऑप्शन सी पे था तो ऑप्शन सी। प्रकृति में पृथ्वी पर ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है, कहेंगे सर सूर्य का प्रकाश है, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी याद करके जाइए। कह रहे द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक किसने लिखा था, तो यह पुस्तक डार्विन की रचना है, तो ऑप्शन बी आपको याद कर जाना है। चलिए बीस नंबर प्रश्न देखिए, कह रहे ओजोन के अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु है, तो ओ थ्री कितने परमाणु है, तीन परमाणु है सर, ऑप्शन सी याद रखिएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न, पौधों में प्रकाश संश्लेषण का स्थान है, तो पौधों में प्रकाश संश्लेषण का स्थान कहाँ है, क्लोरोप्लास्ट में, बिल्कुल सही, रट जाएंगे, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन बी सॉरी सही उत्तर है। आगे बढ़े, अगला प्रश्न कह रहा है परिशोषिका हिस्सा है, तो परिशोषिका जो है ये आहार नाल का हिस्सा है, तो ऑप्शन ए फिलहाल याद रखना है आपको। तेईस नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा है आपके यहाँ पे कि एक खाद्य श्रृंखला में तीसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन रहता है? तो तीसरे पोषी स्तर पे मांसाहारी जीव रहते हैं, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन से समूहों में केवल जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है? तो घास, पुष्प तथा चमड़ा में क्या है? जैव निम्नीकरणीय पदार्थ है, तो ऑप्शन ए याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़े, अगला प्रश्न कह रहा है लैटेकस सामान्यतः कहाँ पाए जाते हैं? तो लैटेकस जो है पीपल में, पीला कनेर में, बरगद में, सभी में पाया जाता है, तो ऑप्शन डी याद कर जाइए। छब्बीस नंबर प्रश्न कह रहा है मानव मूत्र में यूरिया का कितना प्रतिशत मात्रा पाया जाता है? तो दो प्रतिशत रट जाएंगे, आएगा कि ह्यूमन यूरिन में यूरिया का कितना परसेंटेज है, तो दो परसेंटेज। कह रहा है भ्रूण का विकास होता है, तो भ्रूण का विकास गर्भाशय में होता है, तो ऑप्शन सी फिलहाल आपको याद रखना है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न कह रहा है आपसे निकट दृष्टि दोष में किस लेंस का प्रयोग होता है? तो कल रिवीजन कराते समय पूरा दृष्टि दोष मैं आपको बताया था, तो उसमें चर्चा किए थे कि निकट दृष्टि दोष आएगा तो अवतल लेंस, दूर दृष्टि आएगा तो आपका हो जाएगा उत्तल लेंस। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि वो क्लास जब एक क्लास खत्म होगा तो उस लाइव क्लास जो कल शाम में हुआ था उसका लिंक आएगा यहाँ पे या यहाँ पे, जरूर क्लिक करके दो से तीन बार उसको और इस क्लास को देख कर जाइए। कोई ऐसा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव नहीं होगा जो आप नहीं जानते होंगे। एग्जाम में सारे प्रश्न आज के और कल के क्लास से रहेंगे। लेंस की क्षमता का एसआई मात्रक सर डायोप्टर होता है, तो ऑप्शन बी फिलहाल सही उत्तर है। डायोप्टर आप जानते हैं लेंस की क्षमता को पी से सूचित करते हैं, पी बराबर वन बटा एफ होता है। फोकस दूरी के व्युत्क्रम को क्या कहते हैं? लेंस का क्षमता। तो इसका एसआई मात्रक एक बटा मीटर अर्थात कि मीटर इनवर्स या डायोप्टर, जो ऑप्शन रहेगा आपको सही कर देना है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न तीस नंबर, एक किलोवाट घंटा बराबर होता है, तो एक किलोवाट में तीन दशमलव छह गुने दस के पावर छह जूल होगा, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। इकतीस नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है प्रकाश का चाल न्यूनतम होता है, देखिए सबसे कम कांच में होगा और इससे अधिक होता है जल में और उससे भी अधिक वायु और निर्यात में, तो यहाँ पे सही उत्तर क्या हो गया? Option D. चलिए आगे बढ़ें, अगला प्रश्न बत्तीस नंबर कह रहा है निम्न में से किस लेंस की फोकस दूरी धनात्मक मतलब पॉजिटिव अर्थात कि प्लस में होता है, तो उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक और अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है। ठीक है, तो ऋणात्मक पूछेगा तो अवतल लेंस, फिलहाल धनात्मक पूछा है तो उत्तल लेंस। आगे बढ़ते हैं, लेंस की आवर्धन का एसआई मात्रक क्या होता है सर? तो आवर्धन जो है वो मात्रक विहीन होता है, यूनिट लेस होता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आवर्धन एम बराबर भी बटा यू. चलिए आगे बढ़ेंगे, कह रहा है किसी अंतरिक्ष यात्री को आकाश कैसा प्रतीत होता है? तो अंतरिक्ष यात्री को आकाश काला प्रतीत होता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। पैंतीस नंबर प्रश्न है, गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास क्या कहलाता है? तो गोलीय दर्पण का द्वारक कहलाता है, ऑप्शन सी याद रखिएगा। गोलीय दर्पण के परावर्तक पृष्ठ की वृत्ताकार सीमा रेखा का व्यास गोलीय दर्पण का द्वारक कहलाता है।
किस दर्पण में दूर की वस्तु का प्रतिबिंब सदैव सीधा होता है? तो किस दर्पण में? तो या तो समतल अथवा उत्तल में, दोनों में, समतल में भी और उत्तल में भी दूर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनता है। चलिए रटते चलिएगा, उत्तर देते चलिएगा। जिस प्रश्न का उत्तर गलत हो रहा है याद करके जाइए, क्योंकि कुछ देर बाद हूबहू इसी में से चालीस प्रश्न आपके प्रथम पाली में और द्वितीय पाली में। शर्त क्या है कि इस क्लास को दो से तीन बार रट कर जाना है और आपका दो से तीन बार कल वाला क्लास जब ये खत्म होगा तो लिंक आएगा, या सब्सक्राइब करके लाइव वाला सेक्शन में जाकर देखिए, उसको देख लीजिए, उसमें पूरा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव है, तो सारा प्रश्न हम लोग के क्लास से आज छपने जा रहा है। अवतल दर्पण की फोकस दूरी होती है, तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी ऋणात्मक होता है सर, ऑप्शन बी याद रखेंगे। अड़तीस नंबर प्रश्न देखिए, किस दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है? तो उत्तल दर्पण में हमेशा वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बनता है। थर्टी नाइन नंबर प्रश्न है, प्रकाश का प्राथमिक वर्ण कौन सा है? तो प्रकाश का प्राथमिक वर्ण तीन होते हैं, नीला, हरा, लाल, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न देखिएगा, प्रश्न है कि तारों का टिमटिमाना प्रकाश की किस घटना को दर्शाता है? तारे टिमटिमाते नजर आते हैं प्रकाश के अपवर्तन के कारण, तो ऑप्शन ए आपको याद रखना है। आगे बढ़ें, प्रकाश के अपवर्तन के कारण। करें, यदि किसी विद्युत बल्ब का अनुमतांक 220 वोल्ट 110 वाट है, जब इसे 110 वोल्ट पर चलित करेंगे तो इसके द्वारा शक्ति क्या होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो शक्ति कितना हो जाएगा, 25 वाट हो जाएगा, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। करें आपसे कि निम्नलिखित में से कौन किसी लंबे विद्युत धारावाही तार के निकट चुंबकीय क्षेत्र का सही वर्णन करता है। चार स्टेटमेंट है, जल्दी से पढ़िए और बताइए 42 नंबर प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। देखते हैं कितने विद्यार्थी उत्तर दे पाते हैं। तो यहाँ पे मैं देखूं तो कह रहा चुंबकीय क्षेत्र, ये तो नहीं होगा। सही वर्णन कौन कर रहा है? तो चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्री क्षेत्र रेखाएं का केंद्र तार होता है, बिल्कुल सही। चुंबकीय क्षेत्र की संकेंद्री क्षेत्र रेखाओं का केंद्र तार होता है, काफी शानदार। ऑप्शन आपका डी सही उत्तर हो जाएगा बयालीस नंबर प्रश्न का, ऑप्शन डी। चलिए यहाँ पे देख लीजिएगा ऑप्शन डी। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं तैंतालीस नंबर। कह रहा है प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक है। ये भी मैं कल के क्लास में आपको बताया था कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, ओम मीटर होता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है जब एक से अधिक प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जुड़ते हैं तो कौन सी भौतिक राशि उसमें समान रहती है? तो विद्युत धारा बिल्कुल समान रहेगा जब श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। 45 नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे पूछा है कि अनवीकरणीय ऊर्जा है। अनवीकरणीय ऊर्जा कोयला से प्राप्त ऊर्जा जो है ये अनवीकरणीय ऊर्जा है। बाकी महासागरीय, सौर, पवन ऊर्जा सभी नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के उदाहरण है। छियालीस नंबर प्रश्न कर एक पारदर्शी गोलीय कवच की बाहरी त्रिज्या 20 सेंटीमीटर तथा भीतरी त्रिज्या इतना है तो किस त्रिज्या के लिए आपतित प्रकाश के लिए कैसा व्यवहार करेगा? त्रिज्या आपतित प्रकाश के लिए कैसा व्यवहार करेगा? तो देखिए बाहरी त्रिज्या इतना है, भीतरी तो अवतल लेंस की भांति व्यवहार करेगा, बिल्कुल सही, ऑप्शन डी सही उत्तर रट के आपको जाना है। देखिए सभी प्रश्न आज के एग्जाम में छपने वाले हैं, वही मैं बता रहा हूँ।
ऊर्जा के दो अनवीकरणीय स्रोत कौन है सर? तो कोयला और पेट्रोलियम ऊर्जा के दो अनवीकरणीय स्रोत है, रट जाएंगे कोयला और पेट्रोलियम। उत्तम ऊर्जा का स्रोत वह है, तो उत्तम ऊर्जा में होता है जो सरलता से मिल जाए, जो प्रति एकांक आयतन अथवा प्रति एकांक द्रव्यमान में अधिक कार्य करे, जिसका भंडारण तथा परिवहन आसान हो, तो इसीलिए ऑप्शन डी पे है जिसमें सभी गुण पाए जाएं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न कह रहे आपसे कि ईंधन है, ईंधन इसमें से कौन है सर? तो सीएनजी अर्थात कि compressed natural gas, LPG, liquefied petroleum gas और लकड़ी सभी है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। रटते चलेंगे। जीवाश्म ईंधन के उदाहरण है सर, तो जीवाश्म ईंधन पेट्रोलियम कोयला दोनों है, इसीलिए ऑप्शन सी पे ए और बी दोनों दिया है, बोथ ए एंड बी सही उत्तर आपको करके आना है। इक्यावन नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है, तो अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन अम्लीय होता है, ऑप्शन ए याद रखेंगे। बावन नंबर प्रश्न कह रहा है एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इसमें सहसंयोजक बंधन की संख्या, तो एथेन का आणविक सूत्र इतना है तो इसमें सहसंयोजक बंधन कितना होगा? सात होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। तिरपन नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे पूछा है कि शल्य चिकित्सा में टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ कौन सा है? तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है। कल प्लास्टर ऑफ पेरिस का पूरा गुण हम लोग पढ़ रहे थे, उसी से प्रश्न है, ऑप्शन सी। चलिए, किसी पीए किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होगा, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो जिसका जितना ही पीएच मान कम होगा, आप जानते हैं सात से कम किसका होता है तो अम्लीय, सात से अधिक क्षारीय, सात उदासीन, और जितना ही कम उतना ही अधिक अम्लीय, तो ऑप्शन ए एक सबसे कम है, तो यही सही उत्तर हो जाएगा। करें एथाइन में कार्बन कार्बन परमाणु के बीच कितने सहसंयोजक बंध होते हैं? तो एथाइन में तीन होगा, बिल्कुल जैसे प्रोपाइन वगैरह हो गया, तो ऑप्शन सी सही उत्तर रट कर जाइए। छप्पन नंबर प्रश्न करें क्यूप्राइट निम्नलिखित में किस धातु का अयस्क है? तो सीयू का अयस्क है क्यूप्राइट, तो ऑप्शन सी सही उत्तर है छप्पन का। ठीक है, क्यूप्राइट किसका है? कॉपर का है। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु है, तो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में यहाँ पे अधातु है, देखिए धातु पूछता तब पारा, यहाँ पे अधातु, यहाँ पे भी देखिए नॉन मेटल है तो ब्रोमीन हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। धातु पूछेगा तो पारा, अधातु रहेगा तो ब्रोमीन, आपको याद रखना है। अंठावन नंबर प्रश्न देखिए, करा निम्नलिखित में से कौन सा युग्म एकल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है? तो ए जी एन ओ थ्री और सी यू जो है एकल विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करता है, तो ऑप्शन बी। रटते चलेंगे, अब रटने का समय क्योंकि कुछ देर बाद आपका एग्जाम शुरू होने जा रहा है। आवर्त सारणी में आवर्त का की संख्या सात होता है, आवर्त की संख्या जब भी पूछेगा सात होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। पेंटेन जो है सी फाइव एच बारह के कितने संरचना समावयी संभव है? तो एच सी मतलब कि पेंटेन के तीन, बिल्कुल सही, तीन संरचना समावयी संभव है, तो ऑप्शन बी रट कर जाइए। इकसठ नंबर प्रश्न देखेंगे। प्रश्न आपसे कह रहा है दही में कौन सा अम्ल है? तो दही में आप जानते हैं लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। चींटी के डंक पूछता तो फॉर्मिक अम्ल होता, तो ऑप्शन सी फिलहाल सही उत्तर याद रखेंगे। कह रहा है निम्नलिखित में से किस धातु को किरोसिन में डुबो कर रखते हैं? तो सोडियम को किरोसिन में डुबा कर रखा जाता है, ऑप्शन बी सही उत्तर है। तिरसठ नंबर प्रश्न देखिए, A L four C three के जल अपघटन से निम्नलिखित में से कौन बनेगा? तो A L four C three के जल अपघटन से मेथेन बनता है, तो ऑप्शन बी याद रखना है आपको। चौंसठ नंबर प्रश्न, वह धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलता है, है तो वह धातु जो सिर्फ अम्लराज में घुलता है वही तो सोना है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। रटते चलिएगा, बस अभी का ये तीन सेट अस्सी अस्सी प्रश्न का रट जाना है आपको, और सुबह में भी तीन सेट कल शाम में मैं कराया था उसको देखकर रट जाइए, और पूरा सब्जेक्टिव कल के लाइव क्लास जो अभी अंत होगा तो उस क्लास का लिंक आएगा, उस पर क्लिक करके देख लीजिएगा। निम्नलिखित में कौन सी अधातु विद्युत का सुचालक है? तो आप जानते हैं अधातु धातु के अपवाद से प्रश्न है, ग्रेफाइट जो है वो अधातु होते हुए भी विद्युत का चालन करता है। 66 नंबर प्रश्न, बैटरी में कौन सा अम्ल होता है? तो बैटरी में सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल मतलब सांद्र H two S O four होता है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर याद रखिएगा। सड़सठ नंबर प्रश्न, कल्ली चूना का रासायनिक सूत्र है सर? तो कल्ली चूना का रासायनिक सूत्र कैल्शियम ऑक्साइड अर्थात कि सी ए ओ ऑप्शन सी पे दिया गया है, तो रट जाएंगे। अड़सठ नंबर प्रश्न, आयोडीन युक्त नमक है, तो आयोडीन युक्त में आप जानते हैं एन ए सी एल और के आई रहेगा तब भी है, N A C L K I O three मतलब दोनों है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर है। रटते चलिएगा ध्यान से, दो बार तीन बार देख लीजिएगा। प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट अर्धहाइड्रेट होता है प्लास्टर ऑफ पेरिस का, क्योंकि सी यू एस ओ फोर ऐसे होता है ना, C U S O four half H two, तो इसी को कह रहा है कि ये तो आपका कैल्शियम सल्फेट हो गया, हाफ एच टू क्या हो गया, अर्धहाइड्रेट हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है? तो लौंग तेल जो है वो गंधीय सूचक है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। घरेलू गैस एलपीजी का प्रमुख अवयव, ये भी मैं कल का ऑब्जेक्टिव क्लास में आपको, सॉरी सब्जेक्टिव क्लास में आपको बता रहा था कि एलपीजी का मुख्य अवयव क्या होता है, ब्यूटेन होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे। कह रहा है सी सिक्सटी फ्लोरीन की आकृति निम्नलिखित में से किसके जैसी होती है? तो ये भी कल के क्लास में हम लोग चर्चा किए थे कि फुटबॉल के जैसा होता है कार्बन के अपरूप में, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न, आयोडीन की निम्नलिखित में से किस द्रव में घोलने से टिंचर आयोडीन बनता है? तो वो बनता है एथिल अल्कोहल में घोलने पर। आयोडीन को जब एथिल अल्कोहल में घोलेंगे तो टिंचर आयोडीन बनता है, तो ऑप्शन डी रट जाइएगा, एथिल अल्कोहल। डलडा में उपस्थित वसा अम्ल किस प्रकृति का होता है? तो डलडा में उपस्थित वसा अम्ल संतृप्त प्रकृति का होता है, तो ऑप्शन ए। पचहत्तर नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है प्रोपेनॉन का क्रियाशील मूलक है, तो प्रोपेनॉन का इसमें से क्रियाशील मूलक कौन है? यही है, ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा।
इथिनील, इथिलीन है। इथिलीन इसमें से कौन है? तो अल्फ ओलिफिन, जो बिल्कुल इथिलीन का उदाहरण है ओलिफिन, तो ऑप्शन बी आपको याद करके जाना है। आंसर देते चलिए और रटते चलिए। निम्नलिखित में से कौन जीवाश्म ईंधन नहीं है? ध्यान देंगे, पूछ रहा है नहीं है तो बायोगैस नहीं है, बाकी पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, कोयला सभी जीवाश्म ईंधन है। अठहत्तर नंबर प्रश्न, टिहरी बांध निर्माण का उद्देश्य क्या था? टिहरी बांध निर्माण का उद्देश्य क्या था ये आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका उद्देश्य था जल आपूर्ति करना, भूमि सिंचाई, बिजली उत्पादन, टरबाइन वगैरह लगा के, बिल्कुल सही ऑप्शन डी। 79 नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग नहीं करता? तो नहीं कर सकता है तो एफ नहीं कर सकता है, बिल्कुल सही ऑप्शन बी। यही आसानी से इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा नहीं करेगा, ऑप्शन बी याद रखेंगे। 80 नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा है निम्नलिखित में से किस तत्व में संयोजी इलेक्ट्रॉन की संख्या सबसे अधिक है? तो पी में देखिए सबसे अधिक है, बिल्कुल सही। चलिए जल्दी से बता देंगे कि इस 80 में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ। दो से तीन बार अगर आप चाहते हैं या 40 में 40 सही करना, चाहे आपका एग्जाम प्रथम पाली में हो या हो द्वितीय पाली में, अगर आप चाहते हैं कि दो बार मतलब कि पूरा हमारा 40 में 40 सही हो किसी भी हाल में, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव में मैं पूरा उत्तर लिख कर आऊँ, तो इस क्लास को दो से तीन बार देखिए। और फिर आपका जो एक और अंत होगा, तो मैं बार बार बता रहा हूँ उस क्लास का लिंक आएगा यहाँ पे, यहाँ पे उसको क्लिक करके जरूर दो से तीन बार देख कर जाइएगा, देखिएगा कोई ऐसा प्रश्न नहीं होगा जो आप नहीं जानते होंगे। चलिए पहला सेट हमने खत्म किया। मैं प्रॉमिस किया था आपसे कि तीन सेट कल शाम में कराया हूँ, तीन सेट अभी 40 प्रश्न सीधे प्रथम पाली में और 40 द्वितीय पाली में आना जा रहा है। चलिए दूसरे, दूसरा जो सेट है उसको लेकर समझते हैं। एक एक प्रश्न का फिर उत्तर दीजिए, नहीं मालूम है तो रटते चलेंगे। पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पे ये रहा, <coughs> कह रहा है प्रश्न, पौधों में जनन अंग कहाँ पाए जाते हैं? तो पौधों में जनन अंग आप जानते हैं पुष्प में पाया जाता है, और स्त्री वाला भाग होता है स्त्री के सर और पुरुष वाला भाग होता है पुंकेसर, तो ऑप्शन बी। अगला प्रश्न देखिए, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हरे पौधा में होगा, तो ऑप्शन डी रट जाएंगे, रटते चलिए। तीसरा नंबर प्रश्न, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऑक्सीजन किससे बाहर निकलता है? तो जल के साथ ऑक्सीजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में बाहर निकलता है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ें, अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा मैं थोड़ा सा इसको सही कर दे रहा हूँ कि आपको दिखाई देगा, थोड़ा सा मैं इसको इधर कर रहा हूँ कि आपको क्लियर दिखाई दे। चलिए ठीक है, अब आपको दिखाई देगा सभी प्रश्न स्पष्ट। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न करें, जठर ग्रंथियां कहाँ पाई जाती है? तो जठर ग्रंथियां आमाशय में पाया जाता है, ऑप्शन बी रट कर जाएंगे। पांच नंबर प्रश्न है, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया संपन्न होती है, ग्लाइकोलिसिस की क्रिया कहाँ पे संपन्न होती है जल्दी से बताएंगे। तो जो भी विद्यार्थी कह रहे हैं कि ग्लाइकोलिसिस की क्रिया कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, आपका उत्तर बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा इथाइल अल्कोहल किस प्रकार के श्वसन से बनता है? तो इथाइल अल्कोहल जो है अवायवीय आपके श्वसन में बनता है, तो ऑप्शन बी रटते चलेंगे, सभी प्रश्न छपने जा रहा है, रटते चलिएगा। सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन है? तो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि है, ऑप्शन बी याद रखना है आपको। आठ नंबर प्रश्न देखिए, पौधों में वायवीय भागों से जल की ह्रास की क्रिया क्या कहलाता है? तो यही तो कहलाता है वाष्प उत्सर्जन, वायवीय भागों में जल की ह्रास की क्रिया, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। नौ नंबर प्रश्न, घेंघा रोग पनपता है, तो घेंघा रोग आप जानते हैं आयोडीन की कमी से पनपता है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर रट जाएंगे नौ नंबर प्रश्न का। चलिए दस नंबर प्रश्न देखेंगे। कह रहे रक्त में हल्के पीले रंग के चिपचिपे द्रव को क्या कहते हैं? तो इसे कहते हैं प्लाज्मा। जो रक्त में हल्का पीले रंग का चिपचिपा द्रव पाए तो उसे क्या कहते हैं? प्लाज्मा, बिल्कुल सही। ग्यारह नंबर प्रश्न देखिएगा, कह रहा रक्तचाप मापने के उपकरण को कहते हैं, तो रक्तचाप जो है वो एस्फेग्नोमीटर से मापते हैं, एस्फेग्नोमीटर से, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, रटते चलेंगे। बारह नंबर प्रश्न, कह रहा वाष्पो उत्सर्जन क्रिया पाई जाती है, तो वाष्पो उत्सर्जन क्रिया आप जानते हैं पौधों में पाया जाता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। तेरह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में किसमें खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है? तो छोटे छोटे जीव जंतु में खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, तो तिलचट्टा है, तो यही सही उत्तर रट के आपको जाना है, रटते चलेंगे। चौदह नंबर प्रश्न, रक्त क्या है? तो कल सब्जेक्टिव प्रश्न में भी पढ़े थे कि रक्त जो है एक तरल संयोजी ऊतक है, तो ऑप्शन बी। पंद्रह नंबर प्रश्न देखिए, कह रहे मूत्र का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है? तो मूत्र का पीला रंग जो है यूरोक्रोम वर्णक के कारण होता है, तो ऑप्शन सी आपको याद रखना है। सोलह नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन उभयलिंगी जंतु है? तो केचुआ देखिए क्या है, उभयलिंगी जंतु है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़े, अगला प्रश्न, कर यूरिया रक्त में कहाँ से प्रवेश करता है? तो बउआ टाइप प्रश्न है, लीवर से, यकृत से यूरिया रक्त में प्रवेश करता है, ऑप्शन सी याद रखिएगा। अठारह नंबर प्रश्न, जैव आवर्धन प्रदर्शित करने वाला रसायन है, तो जैव आवर्धन इसमें से डीडीटी प्रदर्शित करता है, तो ऑप्शन बी रट जाना है आपको। उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक प्राथमिक उपभोक्ता है? तो शाकाहारी जीव क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता, बिल्कुल रही। अब मांसाहारी तृतीय स्तर पे आते हैं, अभी पढ़े थे पिछले सेट में। निम्नलिखित में से कौन एक भूमिगत जल का उदाहरण है? देखिए इसलिए मैं बता रहा हूं कि हर टाइप का प्रश्न, काफी प्रश्न होता है, तीन सेट का मतलब आप समझ ही रहे हैं कि अस्सी अस्सी प्रश्न, और फिर कल शाम में तीन सेट पूरा सब्जेक्टिव, तो उससे बाहर क्या कोई प्रश्न आ सकता है? कोई प्रश्न नहीं आएगा। बस आपको दो से तीन बार दोनों क्लास, कल शाम वाला और अभी वाला, रट कर आपको जाना है।
चलिए, तो कुआं क्या है? भूमिगत जल है, बिल्कुल सही। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, एक भूमिगत जल मतलब जो भूमि से प्राप्त हो। प्राकृतिक चुनाव द्वारा जीव का विकास कहलाता है, तो प्राकृतिक चुनाव द्वारा जीव का विकास डार्विनवाद कहलाता है। यही इस प्राकृतिक चुनाव का सिद्धांत दिया था। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए 22 नंबर प्रश्न देखें तो कह रहा है हरे पौधा क्या कहलाते हैं, तो उपभोग, हरे पौधा क्या कहलाते हैं ये आपसे पूछा जा रहा है, तो ये क्या कहलाएंगे? उत्पादक हैं, ठीक है, हरे पौधा क्या है? उत्पादक हैं, बिल्कुल सही, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 23 नंबर प्रश्न कह रहा है अंडे उत्सर्ग का कारण क्या है, तो अंडो उत्सर्ग का देखिए मुख्य कारण एफएसएच होता है, तो ऑप्शन सी। अगर दोनों ऑप्शन रहे कि ए और बी दोनों तब एल एच करते हैं, लेकिन फिलहाल ऑप्शन सी के साथ जाएंगे एफएसएच। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखते हैं 24 नंबर। कह रहा है लैंगरहैंस की द्वीपिकाएं कहाँ पाई जाती है, तो लैंगरहैंस की जो द्वीपिकाएं हैं वो अग्नाशय में पाई जाती है, तो ऑप्शन सी आपको याद करके जाना है। 25 नंबर प्रश्न है, थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण से निम्नलिखित में से किसका होना आवश्यक है, तो थायरोक्सिन हार्मोन के संश्लेषण के लिए आप जानते हैं आयोडीन का होना आवश्यक है, तो ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। करें निसल कणिकाएं पाई जाती है, निसल कणिकाएं कहाँ पाई जाती है? न्यूरॉन में, ऑप्शन सी याद रखेंगे। 27 नंबर प्रश्न, मानव मस्तिष्क का वजन कितना होता है, तो ये भी कल भी चर्चा किए थे कि 1.4 केजी मतलब 1200 से 1400 ग्राम के लगभग होता है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। 28 नंबर प्रश्न है, निकट दृष्टि दोष अथवा दीर्घ दृष्टि दोष के निवारण हेतु प्रयुक्त लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, तो निकट दृष्टि दोष अथवा दूर दृष्टि दोष के निवारण के लिए किसी भी लेंस मतलब जो उत्तल और अवतल लेंस से प्रतिबिंब बनेगा वो प्रतिबिंब कैसा होगा, तो वास्तविक और उल्टा होता है, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए 39 नंबर प्रश्न, साइड मिरर के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग करते हैं, तो उत्तल दर्पण का प्रयोग साइड मिरर के रूप में और अवतल का तो हजामती दर्पण में। चलिए आगे बढ़ते हैं, अवतल लेंस द्वारा प्राप्त प्रतिबिंब होता है, तो अवतल लेंस किसी भी वस्तु का मतलब कि आभासी सीधा और छोटा प्रतिबिंब बनाता है, तो ऑप्शन डी इनमें से सभी हो जाएगा। देखिए आभासी सीधा और छोटा तीनों ऑप्शन है, कहाँ पे वस्तु रखेंगे कैसा प्रतिबिंब बनेगा कल के सब्जेक्टिव क्लास में मैं कराया था, तो उसको जरूर देखिएगा। ऊर्जा का एसआई मात्रक सर, तो ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल होता है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आकाश का नीला रंग होना किस परिघटना का परिणाम है, तो आकाश का नीला रंग प्रकाश के प्रकीर्णन स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण होता है, तो ऑप्शन बी याद करके जाइएगा। जल्दी जल्दी मैं सीधे प्रश्न का उत्तर बता रहा हूं ताकि आप अगर सेंटर पर भी जाएं तो कान में हेडफोन लगाकर बस मोबाइल में वीडियो चलाकर रख दे सकते हैं।
जब एग्जाम शुरू होगा तो जिसके साथ गए उसको देकर आप प्रवेश कर सकते हैं। सामान्य नेत्र के लिए स्पष्ट दृष्टि का न्यूनतम दूरी क्या होता है? 25 सेंटीमीटर होता है और अधिकतम पूछेगा तो अनंत हो जाएगा। ऑप्शन सी याद रखेंगे। चौंतीस नंबर प्रश्न, किसी उत्तल लेंस का फोकसांतर 50 सेंटीमीटर है तो उसकी क्षमता, तो उसकी क्षमता कितना होगा? जैसे 50 सेंटीमीटर है तो आप जानते हैं उल्टा होता है तो एक बटा एफ, तो इसको मीटर में बदलेंगे तो प्लस दो डाईऑप्टर हो जाएगा, क्योंकि उत्तल लेंस है तो प्लस में ही होगा। और ऑप्शन डी सही उत्तर याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, पैंतीस नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा है एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो सर बउआ टाइप प्रश्न है, पांच सतहों से घिरा होता है प्रिज्म, बिल्कुल सही। अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी में पक्षांभी पेशियों द्वारा परिवर्तन किया जाता है, तो ऑप्शन डी आपको याद रखना है। सैंतीस नंबर प्रश्न, प्रकाश के परावर्तन, तो बउआ टाइप प्रश्न है, परावर्तन या अपवर्तन कोई भी नियम पूछेगा दो ही आपको उत्तर करना है। फोटोग्राफी कैमरा का भी दृश्यक होता है, तो फोटोग्राफी कैमरा का भी दृश्यक उत्तल लेंस होता है, तो ऑप्शन ए के साथ जाएंगे। कह रहा है यदि एक किरण अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित हो तो परावर्तन के बाद किरण किस बिंदु से गुजरेगी? तो ये परावर्त अगर अवतल दर्पण पर लंबवत आपतित होता है तो परावर्तन के बाद फोकस से गुजरेगी, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। चालीस नंबर प्रश्न देखते हैं। कह रहा है यदि एक प्रिज्म से एक वर्णी किरण गुजरे तो इसका नहीं होगा। एक वर्णी जब किरण गुजरेगा एक ही कलर का है तो उसका वर्ण विक्षेपण होगा नहीं होगा, क्योंकि एक ही रंग का है, श्वेत प्रकाश रहता तब ना सात रंगों में टूटता। चलिए, पवन विद्युत जनित्र में कुंडली को घुमाने का काम मूलतः कौन करती है? तो वो करती है गतिमान हवा। आप जानते हैं पवन विद्युत जनित्र में कुंडली कौन घुमाएगा? हवा घुमाएगा जो गतिमान हो। काफी आसान प्रश्न था। कांच की अवतल लेंस की वायु में शक्ति होती है, तो कांच की अवतल लेंस की वायु में शक्ति ऋणात्मक होती है, तो ऑप्शन ए याद रख करके जाएंगे। कौन विद्युत का सुचालक है? तो ग्रेफाइट आप जानते हैं अधातु होते हुए भी विद्युत का सुचालक है, तो धातु अधातु का अपवाद से फिर प्रश्न था। वक्रता त्रिज्या एक मीटर वाले अवतल दर्पण की फोकस दूरी होगी, ध्यान देंगे वक्रता त्रिज्या एक मीटर है तो उसका फोकस दूरी किस में होगा, और सभी ऑप्शन सेंटीमीटर में है तो एक मीटर को बदलिए तो सौ सेंटीमीटर और एफ बराबर आर बटा टू तो पचास हो जाएगा, ऑप्शन बी सही उत्तर है। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखिएगा। कह रहा सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हुई किरण अभिलंब से विचलित हो जाती है, तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती हुई किरणें अभिलंब से दूर भागेगी क्योंकि सघन से विरल माध्यम में जा रहा है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर याद रखेंगे। अगला प्रश्न, विद्युत धारा उत्पन्न कौन युक्ति करता है? तो विद्युत धारा आप जानते हैं विद्युत जनरेटर अर्थात कि इलेक्ट्रिक जनरेटर उत्पन्न करता है, तो ऑप्शन ए, और विद्युत धारा को ए मीटर से मापते हैं। सैंतालीस नंबर प्रश्न देखते हैं। कह ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत है, तो ऊर्जा का पारंपरिक स्रोत कोयला है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर। कह रहे कांच की एक समांतर पट्टिका, देखिए सारा महत्वपूर्ण प्रश्न तीन सेट के माध्यम से अभी करा रहा हूं और तीन सेट के माध्यम से कल मैं आपको पूरा महत्वपूर्ण प्रश्न कराया था, तो रटते चलेंगे।
कांच की एक समांतर पट्टिका पर श्वेत किरण तिरछी आपतित होती है, निम्नलिखित में से कौन प्रथम अपवर्तन के साथ घटित होगा? तो विक्षेपण, प्रथम अपवर्तन के साथ क्या होगा, क्योंकि श्वेत प्रकाश है तो विक्षेपण उसका होगा ही। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति होती है वो 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की प्रत्यावर्ती धारा है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर याद रखेंगे। कह रहा है जस्ता का परमाणु संख्या है, तो जस्ता का परमाणु संख्या 30 होता है सर, तो ऑप्शन डी रट कर जाना है। इक्यावन नंबर प्रश्न, धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र कल मैं पूरा दोनों बताया था, धोबिया सोडा और खाने वाला सोडा दोनों का हम लोग चर्चा किए थे, N A two C O three ten H two O. निम्नलिखित में से कौन प्रबल क्षारक है? तो कौन प्रबल क्षारक होगा? एन ए ओ एच क्या है? प्रबल क्षारक है, ऑप्शन सी। तिरपन नंबर प्रश्न है, हेमाटाइट किस धातु का अयस्क है? लोहा का है, एफ ई का है, आयरन का है, तो ऑप्शन बी रट कर जाएंगे। चौवन नंबर प्रश्न है, सल्फाइड अयस्क का सांद्रण निम्नलिखित में किस विधि द्वारा होता है? तो सल्फाइड अयस्क का सांद्रण फेन उत्प्लावन विधि द्वारा करते हैं, तो ऑप्शन डी याद रखिएगा। पचपन नंबर प्रश्न, अभिक्रिया ये आएगा एग्जाम में, कहेगा किस प्रक्रिया, किस प्रकार की अभिक्रिया है, तो देखिए उपचयन हो रहा है, बिल्कुल सही, यहाँ पे ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़े, छप्पन नंबर प्रश्न देखेंगे। कह रहा है ग्लूकोज का आणविक सूत्र, मॉलिक्यूलर फार्मूला बताइए ग्लूकोज का, ये आपसे पूछा जाए तो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, ऑप्शन बी याद रखेंगे। संतावन नंबर प्रश्न आपसे पूछा है कि अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है क्योंकि अम्ल जल में विलेय हो, आयनित होता है, आप जानते हैं जल में घुल कर वो एच प्लस आयन देता है, कल हम लोग चर्चा किए थे पूरा डिटेल में। तो संतावन का फिलहाल ऑप्शन सी सही उत्तर है। लिथियम के बाह्यतम सेल में कितने इलेक्ट्रॉन विद्यमान होते हैं? तो एक होता है। लिथियम के बाह्यतम सेल में कितना होगा? एक। चलिए आगे बढ़ते हैं, उनसठ नंबर प्रश्न, आवर्त सारणी में शून्य समूह के तत्व मतलब कि निष्क्रिय गैस पूछ रहा है, तो हीलियम आप जानते हैं, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन, जेनॉन ये सभी हैं, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। साठ नंबर प्रश्न देखिए, कौन सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है? यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट, तो एफ है, ऑप्शन ए सही उत्तर रट के जाइएगा। इकसठ नंबर प्रश्न देखते हैं, करा जल के वैद्युत अपघटन में कैथोड पर, देखिए दो प्रश्न पूछता है एनोड पर, अभी पूछा है कैथोड पर, तो कैथोड पर हाइड्रोजन, और वहीं एनोड पर पूछता तो ऑक्सीजन आपको करके आना है, ठीक है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। हमारा शरीर कितने पीएच परास के बीच कार्य करता है? तो ये भी कल सब्जेक्टिव प्रश्न में बता रहा था कि सात दशमलव जीरो से सात दशमलव आठ, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। तिरसठ नंबर प्रश्न, कौन यौगिक में अम्ल है? ये आपसे पूछा जा रहा है, तो H two S O four क्या है? अम्ल है, आप देख रहे हैं ना, ये सल्फ्यूरिक अम्ल है, बिल्कुल सही। चौंसठ नंबर प्रश्न देखिए, करें निम्नलिखित में कौन संश्लेषित सूचक है? तो मेथिल ऑरेंज क्या है? संश्लेषित सूचक है, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा।
कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके बनाता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड जल से अभिक्रिया करके कार्बोनिक अम्ल बनाता है, तो ऑप्शन सी आपको याद रखना है। कॉपर पाइराइट्स का रासायनिक संघटक इसमें से कौन है? तो कॉपर पाइराइट्स का रासायनिक संगठन C U F E S two है, रट जाइए C U F E S two है, याद करके जाना है आपको। सड़सठ नंबर प्रश्न, प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाने वाली धातु सर सोना है। प्रकृति में मुक्त अवस्था में सोना धातु पाया जाता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अड़सठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी धातु सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? तो सी यू, सी यू क्या है? ऑप्शन के अकॉर्डिंग सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। उनहत्तर नंबर प्रश्न है, किसी अधातु के बाह्यतम सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या हो सकती है? तो चार, पाँच, छह या सात हो सकता है अधातु की इलेक्ट्रॉन बाह्यतम सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या, बिल्कुल सही, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। सत्तर नंबर प्रश्न, पीतल निम्नलिखित में से किसका मिश्र धातु है? तो पीतल आप जानते हैं Cu और Zn को मिलाने से बनता है, तो ऑप्शन ए आपको याद रखना है। इकहत्तर नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन समावयी है, ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए एथिल अल्कोहल और डाई मिथाइल ईथर समावयी है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। बहत्तर नंबर प्रश्न है, इसका आईयूपीएसी प्रणाली के अनुसार आपको नाम बतलाना है, तो मेथी ऑक्सी एथेन होता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न, लोहे की अभिक्रिया भाप से कराने पर लोहा का कौन सा ऑक्साइड बनता है? तो लोहे की अभिक्रिया भाप से कराने पर लोहा में F E three O four बनता है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा, बिल्कुल सही, F E three O four बनता है। कह रहा है अगला प्रश्न, एक तत्व की परमाणु संख्या 16 है, आवर्त सारणी में इस तत्व की वर्ग संख्या क्या होगी? तो जिसका 16 है तो वर्ग संख्या भी 16 ही होगा, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी धातु तनु सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है? तो Cu नहीं करता है, बिल्कुल सही, बाकी Zn भी करता है, Fe भी, Mg भी करता है। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न, कह रहा है एक मिश्र धातु में 90% Cu है, मतलब कॉपर है, 10% टीन है, तो इस मिश्र धातु का नाम क्या है? तो यही तो है ब्रोंज, बिल्कुल सही, ऑप्शन बी याद रखिएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न, देखिए सभी महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपका करा दे रहा हूं। जिंक सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ प्रतिक्रिया करके क्या बनाता है? तो H two gas, H two gas बनाएगा। अठहत्तर नंबर प्रश्न की बात करें तो प्रश्न आपसे कह रहा है निम्नलिखित में कौन सी धातु वायु में उच्च ताप पर गर्म किए जाने पर भी ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता? तो Ag जो है ऑक्सीजन से संयोग नहीं करता है, ठीक है, रट जाएंगे, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। 79 नंबर प्रश्न कह रहा है अयस्क में उपस्थित अपद्रव्य क्या कहलाते हैं? तो अयस्क में उपस्थित अपद्रव्य जो है गैंग कहलाते हैं, ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस गुण के कारण धातुओं के तार बनाए जाते हैं? तो तन्यता गुण के कारण क्या करते हैं हम लोग, धातु के तार बना सकते हैं। तो ये पूरा मैंने ऑब्जेक्टिव करा दिया, आगे मैं आपको बताऊंगा कि कितना सब्जेक्टिव पूछेगा, कितना का उत्तर लिखना है, यहाँ पे पूरा सब्जेक्टिव प्रश्न है। अभी ध्यान से आपको समझना है, जल्दी से बताएंगे।
कि इस 80 प्रश्न में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ। एक बार सही विद्यार्थी बता देंगे कमेंट बॉक्स में से कि अभी के 80 में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ है। अब चलिए तीसरा सेट मैं बताया आपको, जैसा कि तीन सेट मैं कल भी कराया था ऑब्जेक्टिव का, और अभी भी मैं आपको तीन सेट करा दे रहा हूँ। इसका देखकर बार बार, दो बार, तीन बार देखकर आपको याद करके जाना है। और कल का लाइव क्लास का लिंक आएगा, जरूर देख लीजिए, क्योंकि उसमें हम लोग सब्जेक्टिव वगैरह की चर्चा पूरा किए हैं। चलिए तीसरा सेट शुरू करते हैं। एक एक प्रश्न का उत्तर दीजिए, नहीं मालूम है तो रटते जाइएगा। पहला प्रश्न तीसरा सेट का यहाँ पे आपके स्क्रीन पे ये रहा। थोड़ा सा मैं इसको साइड कर दे रहा हूँ ताकि आपको दिखाई देगा क्लियर। चलिए ठीक है, जल्दी से उत्तर देंगे, देखते हैं कितने विद्यार्थी पहले नंबर प्रश्न का उत्तर दे पाते हैं। प्रश्न आपसे करा, चलिए जल्दी जल्दी मैं सीधे प्रश्न और उत्तर बताऊंगा, आपको जल्दी जल्दी रट के जाना है, दो से तीन बार देखना है इस क्लास को और कल वाले क्लास को, और खुद आप आएंगे शाम में तो बताएंगे कि इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं था। चुंबकीय क्षेत्र चुंबक के ध्रुव पर होते हैं तो महत्तम होगा, चुंबक के ध्रुव पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, महत्तम होगा। दूसरा नंबर प्रश्न है, प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु के ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं? बउआ टाइप अभी प्रश्न हो चुका है आपके लिए। प्रतिबिंब की ऊंचाई और बिंब की ऊंचाई के अनुपात को आवर्धन कहते हैं, और आवर्धन आप जानते हैं मात्रक विहीन होता है। एल्कोहल का अपवर्तनांक जल्दी से बताएंगे, तो एल्कोहल का अपवर्तनांक एक दशमलव तीन छः रट कर जाइए, एग्जाम में आएगा, ऑप्शन सी आपको सही उत्तर करके आना है। नेत्र लेंस में समायोजन की प्रक्रिया होती है, तो नेत्र लेंस में समायोजन की प्रक्रिया सिलियरी पेशियों द्वारा होता है, तो ऑप्शन सी फिलहाल सही उत्तर हो जाएगा। प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति, तो प्रत्यावर्ती धारा की आवृत्ति 50 हर्ट्ज आप जानते हैं और 220 वोल्ट। चलिए आगे बढ़ेंगे। फैराडे ने बहुत से क्रांतिकारी खोज की, जिसमें मतलब इसमें कौन फैराडे का खोज है, तो विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी फैराडे का खोज है, विद्युत अपघटन का नियम भी उसने दिया था, तो ऑप्शन सी इसलिए तो सेट किया है ए और बी दोनों। किसी धारावाही परिनालिका के भीतर सभी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान तो समान होता है। धारावाही जब परिनालिका के भीतर पूछ रहा है तो सभी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या होगा, समान होगा। स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, प्रिज्म का सर। स्पेक्ट्रम जो है प्रिज्म से हम लोग प्राप्त करते हैं। नौ नंबर प्रश्न है, रेटिना पर किसी वस्तु का उल्टा तथा वास्तविक प्रतिबिंब किसके द्वारा बनता है? तो रेटिना पर किसी भी वस्तु का उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब जो है वो अभिनेत्र लेंस के द्वारा बनता है, तो ऑप्शन सी याद रखिएगा। कांच प्रिज्म द्वारा प्राप्त श्वेत प्रकाश के स्पेक्ट्रम में किस रंग की किरण का झुकाव अधिक होता है? तो बैगनी का अधिक होता है, आप जानते हैं, क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य वह कम है और लाल का लाल रंग का तरंग दैर्ध्य वह ज्यादा है तो इसका झुकाव कम होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, ग्यारह नंबर प्रश्न, लेंस में मुख्य फोकस की संख्या दो होती है, ऑप्शन ए याद रखेंगे। बारह नंबर प्रश्न है, किसी लेंस में बाहर की ओर उभरे दो गोलीय पृष्ठ होते इसे क्या कहेंगे? कह बाहर की ओर इस तरह दो गोलीय पृष्ठ उभरा हुआ है तो इसे उत्तल लेंस कहेंगे। और बउआ टाइप प्रश्न है। तेरह नंबर प्रश्न देखिए, रोगियों के नाक, कान, गला आदि के जांच के लिए डॉक्टर किसका प्रयोग करते हैं? अवतल दर्पण का, ठीक है, ऑप्शन ए रटते चलेंगे। पूरा प्रश्न का मैं देखिए इससे बाहर कोई प्रश्न नहीं आएगा, चाहे आपका एग्जाम प्रथम पाली में हो या द्वितीय पाली में। जल्दी से दो से तीन बार देख कर जाइएगा। प्रकाश के अपवर्तन के बहुआ टाइप प्रश्न है, अपवर्तन या परावर्तन के सबका कितना नियम होता है? दो ही नियम होता है। कह रहे आपसे कि बिजली के फ्यूज का तार बना होता है, तो फ्यूज का तार तांबे और टीन का मिश्र धातु से बनता है, तो ऑप्शन सी फिलहाल सही उत्तर याद रखेंगे। जिन पदार्थों से विद्युत धारा प्रवाहित आसानी से नहीं होती उसे विद्युत रोधी, पूरा चालक, विद्युत रोधी, कुचालक सब की परिभाषा हम लोग पढ़ चुके हैं। सत्रह नंबर प्रश्न, क्या प्रोटॉन आवेशन प्रक्रम में भाग लेता है? जवाब होगा सर नहीं। कौन भाग लेता है? इलेक्ट्रॉन भाग लेता है, बिल्कुल सही। अठारह नंबर प्रश्न, परिपथ में किन्हीं दो बिंदुओं के बीच के विभवांतर, विभवांतर जब भी आएगा तो वोल्ट मीटर से मापते हैं, विभव वहीं आता है आपका, मतलब कि विद्युत धारा, तो आ मीटर होता, ऑप्शन बी याद रखिएगा। उन्नीस नंबर प्रश्न, निम्न में किसका अर्थ जल होता है? तो हाइड्रोमिस क्या होता है? जल होता है, हाइड्रोमिस जल होता है, ऑप्शन डी रट जाएंगे। ताप बढ़ने पर चालक का प्रतिरोध बढ़ेगा, ताप जब बढ़ाएंगे तो किसी भी चालक पदार्थ का प्रतिरोध क्या होगा? बढ़ेगा, रटते चलिएगा। प्रकाश क्या है आपसे पूछा है, तो प्रकाश आप जानते हैं आंखों को प्रभावित करने वाली ऊर्जा है। आप याद करते हैं प्रकाश जो है एक ऊर्जा का रूप है जिससे हमें किसी भी वस्तु को देखने की अनुभूति प्राप्त होती है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बाईस नंबर प्रश्न, मंद प्रकाश में किसकी शिथिलता से पुतली पूर्ण रूप से फैल जाता है? तो परितारिका के शिथिलता से, ऑप्शन बी रट के जाइए। तेईस नंबर प्रश्न देखते हैं, कह रहे स्थिर विद्युत में आवेश होता है, तो स्थिर विद्युत में आवेश विराम की अवस्था में रहता है तभी तो स्थिर विद्युत है, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। दूरदृष्टि वाली आंख साफ साफ देख सकती है, तो दूर की वस्तु को, तभी तो दूरदृष्टि दोष है। पूरा दृष्टि दोष कल का लाइव क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं, जब क्लास खत्म हो रहा है तो स्क्रीन पर आएगा, उस वीडियो का लिंक जरूर देख लीजिएगा। तालाब का जल कम गहरा दिखाई देने का क्या कारण है सर? तो इसका कारण है अपवर्तन, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं छब्बीस नंबर। कह रहा है मृत्यु के पश्चात कितने घंटा के अंदर नेत्र निकाल लेना चाहिए? तो मृत्यु के पश्चात चार से छह घंटा के भीतर नेत्र जो है निकाल लेना चाहिए, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। रट जाएंगे सभी, आज के लिए गेस प्रश्न है। नीला तथा हरा प्रकाश मिलना किस वर्ण के प्रकाश, मतलब नीला और हरा प्रकाश जब मिलाएंगे तो कौन सा कलर बनेगा? तो सियान कलर बनता है, तो ऑप्शन बी फिलहाल आपको याद रखिएगा। अट्ठाईस नंबर प्रश्न, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक आर्स्टेड और टेस्ला दोनों होता है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। उनतीस नंबर प्रश्न देखिए, कह रहा है चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं की निकटता क्या बतलाता है? तो ये बतलाता है कि क्षेत्र का मान, कि क्षेत्र निकटता जो है क्षेत्र का मान बतलाएगा कि चुंबकीय क्षेत्र का मान क्या है।
दर्पण की चौड़ाई को कहते हैं, तो दर्पण की चौड़ाई को दर्पण का द्वारक कहते हैं, ऑप्शन बी याद रखिएगा। इकतीस नंबर प्रश्न, वे सभी पदार्थ भस्म कहे जाते हैं जो जल में घुलकर किस प्रकार के आयन देंगे? तो भस्म जो है जल में घुलकर ओ एच माइनस आयन देते हैं और अम्ल रहता तो एच प्लस। देखिए O H minus, option A सही उत्तर हो जाएगा। बत्तीस नंबर प्रश्न, वैसे लवण जो अम्ल और भस्म को पूर्ण उदासीनीकरण से बनते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं सामान्य लवण। चलिए तैंतीस नंबर प्रश्न करे प्रथम कार्बनिक यौगिक यूरिया का संश्लेषण किसने किया था? देखिए आगे प्रश्न, कल के लाइव क्लास में बताया था कि ये प्रश्न आने जा रहा है, तो वोहर ने किया था, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहे कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके क्या देता है? तो कैल्शियम कार्बाइड जल के साथ अभिक्रिया करके एथाइन देता है, ऑप्शन डी याद रखेंगे। पैंतीस नंबर प्रश्न है, लोहा से जिंक लेपित करने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो उसे ही कहते हैं गैल्वेनीकरण। क्या कहते हैं? गैल्वेनीकरण, ठीक है, संक्षारण से रोकने के लिए सभी होता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर रट कर जाइए। छत्तीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन अधिक अभिक्रियाशील है? तो सीयू जो है अधिक अभिक्रियाशील है, प्रश्न रिपीट कर रहा है ए। ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो ग्लूकोज के एक अणु सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ऐसे पढ़ते हैं, तो ऑक्सीजन के कितने परमाणु, देखिए सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, तो ऑक्सीजन के कितना है? छह है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। तत्वों के आवर्त सारणी के प्रारंभिक विकास में किसका प्रमुख योगदान रहा है? तो मेंडलीफ का, मेंडलीफ का काफी महत्वपूर्ण योगदान रहा है। थर्टी नाइन नंबर प्रश्न, संस्थानिकों के गुणधर्म समान होते हैं, समस्थानिक है, समस्थानिक के गुणधर्म समान होते हैं लेकिन परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न होते हैं, तभी तो समस्थानिक है, परमाणु द्रव्यमान अलग अलग लेकिन गुणधर्म समान होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं चालीस नंबर। कह रहा है प्रश्न आपसे, लेड नाइट्रेट तथा पोटेशियम आयोडाइड के विलयन को मिलाने पर अवक्षेप बनता है, इस अवक्षेप का रंग कैसा होता है? श्वेत होता है, रट कर जाएंगे, श्वेत होगा, ऑप्शन ए। इकतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा है, बाजार में बिकने वाले चिप्स की थैली में से ऑक्सीजन निकालकर उसमें कौन सा गैस भरते हैं? तो नाइट्रोजन। क्यों भरते हैं? तो सब्जेक्टिव प्रश्न में पूरा मैं आपको विस्तार से बताया था। निम्नलिखित में से किसे चाकू से काटा जा सकता है? तो लिथियम को आप जानते हैं, आसानी से हम चाकू से काट सकते हैं, ऑप्शन ए। सिनेबार किसका अयस्क है? तो पारा का अयस्क है, ठीक है, कहाँ है पारा? ऑप्शन सी एच जी का अयस्क है, पारा का है, बिल्कुल सही। चौवालीस नंबर प्रश्न, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान किसी पदार्थ में ऑक्सीजन का ह्रास हो, मतलब कमी हो तो अपचयन होगा, वृद्धि हो तो उपचयन होगा। चलिए पैंतालीस नंबर प्रश्न है, एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बनाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो एनोडीकरण इसे ही कहते हैं कि एल्युमिनियम पर मोटी ऑक्साइड की परत बना रहे हैं, एनोडीकरण हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न, कौन ऑक्सीकारक है? ऑक्सीकारक और अवकारक से तमाम प्रश्न की हम लोग चर्चा किए हैं, फिलहाल एस टू एस जो है ऑक्सीकारक है, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। कौन सा कार्बनिक यौगिक सबसे अधिक अभिक्रियाशील है? देखिए सारा महत्वपूर्ण प्रश्न का हम लोग रिवीजन कर लिए। सी टू एच फोर जो है सबसे अधिक अभिक्रियाशील है। अड़तालीस नंबर प्रश्न।
किसी कोष में इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या होती है, किसी कोष में मैंने इलेक्ट्रॉन की अधिकतम संख्या कैसे निकालते हैं? तो ये आपके टू एन स्क्वायर से, option B two N square formula पढ़े होंगे, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। उनचास नंबर प्रश्न कह रहा है कि di methyl ether C two S six O का आई यू पी मतलब यूपाक नाम, I U P S C name क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है, तो मिथॉक्सी, मिथॉक्सी मीथेन, बिल्कुल सही, अच्छा मिथॉक्सी मीथेन, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। पचास नंबर प्रश्न, मेंडल ने मटर के कितने गुण पर कार्य किया था? तो सात गुण पर मेंडल ने कार्य किया था, तो ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। इक्यावन नंबर प्रश्न है, ऑक्सीन है, ऑक्सीन क्या है? तो एक हार्मोन है, कल भी पढ़े थे हम लोग, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। रटते चलिएगा, इसलिए मैं प्रयास कर रहा हूं कि कम समय में अधिकतम प्रयास कराऊं, प्रश्न मतलब कि करा दूं उसका अभ्यास जो है, ताकि आप दो बार तीन बार इस क्लास को और कल वाला क्लास जब एक क्लास खत्म होगा तो उसका लिंक आएगा, या सब्सक्राइब करके जाकर देखिएगा, लाइव जो लिखा होगा उसमें उसको देख कर जाए। इसलिए मैं सीधे प्रश्न उत्तर बता रहा हूँ ताकि आप इसको चला कर रख कर और जो भी कार्य कर रहे होंगे वो करते रहिएगा और सुनते भी रहिएगा। श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो श्वसन जो है उपचयन अभिक्रिया है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। तिरपन नंबर प्रश्न है, मेथेनोइक अम्ल का सामान्य नाम क्या है? तो फॉर्मिक अम्ल है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। धोबिया सोडा का रासायनिक सूत्र तो N A two C O three ten S two O होता है, ऑप्शन बी याद करके जाइए। पचपन नंबर प्रश्न, एच ई परमाणु के बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन रहते हैं? तो इसके बाहरी कक्षा में दो और पूर्ण रहता है, आप जानते हैं, ऑप्शन बी सही उत्तर है। छप्पन नंबर प्रश्न, जल में घुलनशील भस्म क्षार कहलाते हैं, ऑप्शन ए रट जाएंगे, जल में घुलनशील भस्म क्षार कहलाते हैं। आगे बढ़ते हैं, ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत कौन सा है? तो ऑक्जेलिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत टमाटर है, ऑप्शन बी। निम्न में से किस धातु का गलनांक सबसे कम है? तो सोडियम का सबसे कम होगा, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? इसे बोलते हैं रेडॉक्स अभिक्रिया। उपचयन अपचयन को क्या बोलेंगे? रेडॉक्स। कौन धातु है जिसका दहन चमकदार श्वेत ज्वाला के साथ संपन्न होता है? तो मैग्नीशियम है, ऑप्शन सी। आगे बढ़े, अगला प्रश्न, कर्माकुचन गति कहाँ पाई जाती है? तो कर्माकुचन गति आहार नाल में पाया जाता है, तो ऑप्शन बी आपको याद रखना है। टैनिन मुख्यतः कहाँ जमा होते हैं? तो टैनिन वृक्ष के छाल में जमा होते हैं, तो ऑप्शन ए याद करके जाइएगा। हृदय का पेसमेकर कहते हैं, तो हृदय का पेसमेकर एस ए नोड को कहते हैं, एस ए नोड को बिल्कुल सही ऑप्शन ए पर दिया है, तो यही सही उत्तर है। एक सामान्य मनुष्य की हृदय की धड़कन की गति होती है तो सत्तर से अस्सी प्रति मिनट होता है, ऑप्शन सी याद रखना है। रुधिर चाप नियंत्रित होता है, रुधिर चाप एड्रीनल द्वारा नियंत्रित होता है, तो ऑप्शन सी के साथ जाएंगे।
कौन सा पादप हार्मोन पत्तियों को मुरझाने के लिए उत्तरदायी है? तो ऑक्सीन, ऑक्सीन जो है पत्तियों को मुरझाने के लिए उत्तरदायी है। सड़सठ नंबर प्रश्न, पत्तियों में गैस का आदान प्रदान किससे होता है? रंध्र के माध्यम से होता है। रंध्र का वही कार्य है, गैस का आदान प्रदान करना। पीत रस कहाँ से स्रावित होता है? तो पीत रस यकृत से स्रावित होता है, लीवर से। आगे बढ़ते हैं, कवक में पोषण की कौन सी विधि पाई जाती है? तो कवक में पोषण की मृतजीवी विधि पाई जाती है, तो ऑप्शन ए। समजात अंग के उदाहरण है। समजात अंग किसे कहते हैं? लाइव क्लास में कल सीखे थे, हमारा हाथ और कुत्ते का अग्रपाद जो है समजात अंग का उदाहरण है। प्रतिवर्ती चाप कहाँ बनते हैं? तो प्रतिवर्ती चाप मेरुरज्जु में बनते हैं, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए, सामान्य अनुशिथिलन दाब रक्त दाब कितना होता है? तो सामान्य अनुशिथिलन रक्तदाब 80 एम एम होता है, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। तिहत्तर नंबर प्रश्न, निम्न में से कौन उभयलिंगी जंतु है? बौआ टाइप प्रश्न है, केंचुआ, कई बार आ चुका प्रश्न। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन होता है, तो लैंगिक जनन फूल में होगा क्योंकि इसी में नर और मादा भाग पाया जाता है। निम्न में से कौन एक लिंगी पुष्प है? तो कौन एक लिंगी पुष्प है? कल भी मैं बताया था, पपीता का फूल, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, निम्न में कौन बौने पौधे को दर्शाता है? तो इसमें बौना पौधा को कौन दर्शाएगा? ध्यान से देखिएगा, तो छोटा दोनों टी है, बौना पौधा को दर्शाएगा, तो ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। सतहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे, कह रहा है मेरु रज्जु निकलता है, मेरु रज्जु कहाँ से निकलता है? तो ये मेंडुला से, ऑप्शन डी आपको रट के जाना है। अठहत्तर नंबर प्रश्न, एक कोशिकीय शैवाल में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? विसरण के द्वारा होता है, तो ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। मस्तिष्क उत्तरदायी है, तो मस्तिष्क किसके लिए उत्तरदायी है? सभी के लिए, सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, शारीरिक संतुलन के लिए, तो ऑप्शन डी। अस्सी नंबर प्रश्न कर रहा है ग्लूकोज के में कार्बन के कितने परमाणु है? तो छह है, सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है, तो ऑक्सीजन का भी छह है और इसका भी छह है आपका, ठीक है। तो जल्दी से बता देंगे अभी के अस्सी प्रश्न में से आपका कुल कितना प्रश्न सही हुआ, और स्क्रीन पर जो वीडियो आ रहा है उसको जरूर देखकर एक एक प्रश्न का अभ्यास कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें पूरा ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कल के शाम के लाइव क्लास में हम लोग किए थे। तो आज के साइंस का एग्जाम आप सभी परीक्षार्थियों का बिल्कुल शानदार बीते, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।